Welcome to ultimate success. Ultimate success के आज के इस वीडियो में हम जुलाई लास्ट वीक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। हमारा पहला क्वेश्चन है आज का, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने किसकी अध्यक्षता में भारत में रुके और भारत में पढ़ें, जो ये stay in India and study in India, ये जो कमेटी है ये किसके चेयरमैन के, चेयरमैन में यानी कि अध्यक्षता में बनाई गई है? तो जो भारत में रुके और भारत में पढ़ें जो समिति की स्थापना की गई है ये डीपी सिंह जो यूजीसी के चेयरमैन हैं डीपी सिंह, इनकी अध्यक्षता में ये समिति बनी है। भारतीय नौसेना का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा जो संयंत्र है भारतीय नौसेना अकादमी बना है। तो भारतीय नौसेना जो अकादमी है ये कहाँ पे स्थित है? ये है केरला में। तो भारतीय नौसेना अकादमी है केरला में, यहीं पे भारतीय नौसेना का सबसे बड़ा जो ऊर्जा संयंत्र है ये बना है। वर्तमान में हमारे नौसेना के जो अभी एडमिरल हैं वो है एडमिरल करमबीर सिंह। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम यहाँ पे, श्रीपाली वेराकोडी ने तत्काल प्रभाव से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। तो किस देश से हैं ये? तो जो श्रीपाली वेराकोडी हैं ये हैं श्रीलंका से और ये क्रिकेट खेलते थे। इन्होंने अभी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। श्रीलंका हमारा पड़ोसी देश है इसलिए इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन मानदंडों का उल्लंघन करने पर दो साल की जेल की सज़ा और एक लाख रुपए जुर्माना की घोषणा की है? तो ये झारखंड ने यहाँ पे ये सख्त रूल बनाए हैं और दो साल की आपको जेल होगी और एक, एक लाख रुपए तक का जुर्माना आपको लगाया जा सकता है कोविड नाइन्टीन अगर आप कोविड नाइन्टीन के जो ये मानदंड हैं उनका उल्लंघन करते हैं। तो ये क्या है झारखंड ने, तो आप ये झारखंड को मैप में देखिए, ये है यहाँ पे झारखंड। झारखंड में आप जानते हैं हेमंत सोरेन यहाँ के सीएम हैं और द्रौपदी मुर्मू राज्यपाल हैं अभी झारखंड के, और रांची यहाँ की कैपिटल है। किस देश ने अपने पड़ोसी देशों से सार्वजनिक सार्वजनिक खरीद को प्रतिबंधित करने के लिए अपने सामान्य वित्तीय जो नियम हैं उनमें संशोधन किया है? तो जो सार्वजनिक खरीद है इसको प्रतिबंधित करने के लिए भारत ने अभी कुछ नियम बनाए हैं, तो नियमों में संशोधन किया है भारत ने, तो अपने प्यारे देश भारत ने किया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, विज्ञान आधारित लक्ष्य पर हस्ताक्षर करने वाला पहला भारत का बंदरगाह कौन सा बन गया है? तो ये पोर्ट है अदानी पोर्ट। अदानी पोर्ट पहला पोर्ट बन गया है जिसने साइंस बेस्ड टारगेट जो इनिशिएटिव है ये एस बी टी I, इसको लेके इस पे साइन किया है। तो इस पे हस्ताक्षर करने वाला भारत का ये पहला बंदरगाह बन गया है। भारतीय मूल की नर्स का नाम बताइए जिन्हें उत्कृष्ट सेवाओं के लिए सिंगापुर में राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो अभी सिंगापुर का जो प्रेसिडेंट्स अवार्ड है यानी राष्ट्रपति पुरस्कार है ये दिया गया है कला नारायण स्वामी को। कला नारायण स्वामी ये भारतीय नर्स हैं, भारतीय मूल की नर्स हैं और यहाँ पे इन्होंने सिंगापुर में उत्कृष्ट इनके काम के लिए इनको ये राष्ट्रपति पुरस्कार दिया गया। कोरोना के समय में इन्होंने फ्रंट लाइन वर्कर बन के फ्रंट लाइन पे काम किया।
भारतीय रेलवे ने किस वर्ष तक सभी जो रेल डिब्बे हैं उनमें रेडियो फ्रीक्वेंसी जो आइडेंटिफिकेशन टैग है इसको लगाने का लक्ष्य रखा है? तो जो आर एफ आई डी है, रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टैग्स, ये लगाए जाएंगे 2022 तक। आपको ये जो आर एफ आई डी है इसकी फुल फॉर्म याद रखनी है, रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टैग्स। विश्व डोपिंग एजेंसी ने किस देश की राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला के निलंबन को बढ़ा दिया है? तो जो वाडा है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, इसने भारत की जो नेशनल डोप टेस्टिंग लेबोरेटरी है इस पे जो सस्पेंशन लगाया था उसको और आगे बढ़ा दिया है। तो ये भारत की नेशनल डोप टेस्टिंग जो लेबोरेटरी है इसको, इस पे प्रतिबंध को बढ़ाया है। जब इस पे प्रतिबंध लगाया गया था मैंने आपको तब भी बताया था current affairs में, तो अभी इस पे प्रतिबंध को बढ़ा दिया है। तो वाडा, वाडा है यहाँ पे इंपॉर्टेंट हमारे लिए। वाडा आप जानते हैं world anti doping agency, full form वाडा की, और कनाडा के मॉन्ट्रियल में है वाडा का मुख्यालय। आगे बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी दिसंबर 2023 में अंटार्कटिका से एस्थ्रोस, जो एस्थ्रोस ये मिशन है, एस्थ्रोस मिशन का शुभारंभ करेगी? तो अंटार्कटिका से 2023 में एस्थ्रोस को लॉन्च करने की बात कही है नासा ने। तो नासा का मिशन है एस्थ्रोस। तो अब ये नासा का है, तो नासा हम जानते हैं 1958 में नासा की स्थापना की गई थी और नासा का जो हेडक्वार्टर है अमेरिकन स्पेस एजेंसी है, आप जानते ही हैं, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो वाशिंगटन डीसी में है। तो एस्थ्रोस है नासा का। हम आगे बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन की ओर। द पेंडेमिक सेंचुरी पुस्तक है, द पेंडेमिक सेंचुरी, इसके लेखक कौन है? तो द पेंडेमिक सेंचुरी लिखी है मार्क होनिक्सबोम ने, ठीक है, मार्क होनिक्सबोम, इनकी पुस्तक है द पेंडेमिक सेंचुरी। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला सत्तासीवां नंबर का देश कौन सा बना है? तो जो इंटरनेशनल सोलर एलियंस है आईएसए, इस पे एट्टी सेवन्थ जो कंट्री है जिसने इस एग्रीमेंट पे साइन किया है वो है निकारागुआ। तो निकारागुआ मध्य अमेरिकन कंट्री है, आप ये मैप में देख सकते हैं, ये है निकारागुआ, और इसी ने अभी अंतर्राष्ट्रीय जो सौर गठबंधन है इस पे समझौते पे हस्ताक्षर किए हैं। आप जानते हैं 2015 में भारत और फ्रांस ने मिलकर अंतर्राष्ट्रीय जो सौर गठबंधन है इसको शुरू किया था। तो 2015 में भारत और फ्रांस ने जो यूनाइटेड नेशंस का पेरिस जलवायु सम्मेलन था वहाँ पे ये इंटरनेशनल सोलर एलियंस को शुरू किया था, यानी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को शुरू किया था। डीआरडीओ यानी डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने कोविड नाइन्टीन की जो जांच है इसकी जो मौजूदा क्षमता है उसको बढ़ाने के लिए कहाँ पे एक अपना जो केंद्र स्थापित किया है? तो ये institute of high altitude research है दिहार में, defence institute of high altitude research Dihar, ये है लेह में। तो यहीं पे अब कोविड नाइन्टीन की जो टेस्टिंग है इसको बढ़ाने के लिए यहाँ पे काम करेगा डीआरडीओ। रीवा गांगुली दास किस देश के लिए भारत की उच्चायुक्त बनी है? तो हमारा पड़ोसी देश है बांग्लादेश, यहाँ के अभी उच्चायुक्त बनी है, भारत की उच्चायुक्त बनी है इस देश में रीवा गांगुली।
भारत और कौन सा देश 30 सेकंड में कोविड नाइन्टीन का पता लगाने के लिए एक रैपिड जो टेस्टिंग है इसको विकसित करेगा? तो जो रैपिड टेस्टिंग है कोविड नाइन्टीन के लिए ये भारत और इजराइल मिलके कर रहे हैं। अब ये भारत और इजराइल कर रहे हैं तो आप इजराइल को ये मैप में देखिए, ये है यहाँ पे इजराइल और जेरूसलम या यरूशलेम यहाँ की कैपिटल है और इजरायली सेकल यहाँ की करेंसी है। भारत ने किस देश के साथ आपातकालीन जो चिकित्सा सेवाएं हैं इसको स्थापित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो अभी जो इमरजेंसी मेडिकल सर्विस भारत दे रहा है वो दे रहा है मालदीव को। मालदीव को भारत अभी आपातकालीन जो चिकित्सा सेवाएं हैं या मेडिकल इमरजेंसी सेवाएं हैं ये प्रदान करेगा मालदीव को। भारत किस देश के साथ रक्षा जो रसद साझाकरण है यानी डिफेंसिव जो लॉजिस्टिक जो शेयरिंग है, डिफेंस लॉजिस्टिक शेयरिंग है, इस समझौते पर हस्ताक्षर करेगा? तो ये डिफेंस लॉजिस्टिक शेयरिंग है ये भारत और रसिया मिलकर कर रहे हैं। तो भारत और रसिया के बीच में है डिफेंस लॉजिस्टिक शेयरिंग। किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन महामारी में डॉक्टरों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए डॉक्टरों की जो सेवानिवृत्ति है ये आयु है जो बासठ, अभी जो आयु थी अभी बासठ वर्ष थी, अब इसको पैंसठ वर्ष यानी सिक्सटी टू से सिक्सटी फाइव ईयर करने की घोषणा की है। तो ये घोषणा कर रहे हैं उड़ीसा में। उड़ीसा में अब डॉक्टरों की जो एज है वो बासठ से लेकर पैंसठ साल कर दी गई है। किस देश ने थ्री डी प्रिंटेड विमान इंजन का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया है? तो अभी थ्री डी जो प्रिंटेड विमान इंजन है इसका रसिया ने सफलतापूर्वक परीक्षण कर दिया है। तो थ्री डी प्रिंटेड जो एयरक्राफ्ट इंजन है ये है रसिया का। चाइना ने मंगल पर अपना पहला स्वतंत्र जो मिशन है सफलतापूर्वक लॉन्च किया, इसका नाम क्या है? इसका नाम है तियानवेन फर्स्ट। तो तियानवेन फर्स्ट चाइना का स्वतंत्र रूप से मंगल मिशन है, एक पहला स्वतंत्र रूप से चाइना का मंगल मिशन, उसका नाम है तियानवेन फर्स्ट। मानवता के लिए गुलबेनकियन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जो गुलबेनकियन पुरस्कार है ये दिया गया है ग्रेटा थनबर्ग को। जो ग्रेटा थनबर्ग हैं ये पर्यावरणविद हैं, सबसे छोटी उम्र की पर्यावरणविद हैं ये भी दुनिया में। ग्रेटा थनबर्ग स्वीडन की रहने वाली हैं, ये भी हमें ध्यान रखना है। ध्रुवस्त्र जिसका उड़ान परीक्षण भारत द्वारा सफलतापूर्वक आयोजित किया गया किस मिसाइल का एक प्रकार है? तो जो ध्रुवस्त्र है ये एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। तो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है ध्रुवस्त्र। किस राज्य ने भगवान राम से जुड़ी जो पौधों की प्रजातियां हैं, प्रजातियों के साथ एक ग्रीन रामायण पार्क विकसित किया है? तो Uttarakhand सरकार ने अभी एक रामायण पार्क विकसित करने की बात कही है। काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो हाल ही में खबरों में है किस राज्य में स्थित है? तो जो काकरापार एटॉमिक पावर प्लांट है ये है गुजरात में। अमेरिका ने चीन से किस शहर में स्थित उसके जो वाणिज्य दूतावास है उसको बंद करने के लिए कहा है? तो जो ह्यूस्टन है, ह्यूस्टन शहर है यहाँ पे टेक्साल, टेक्साल अमेरिका में है ह्यूस्टन, तो वहाँ पे जो चाइना का जो वाणिज्य दूतावास है इसको बंद करने के लिए कहा है अमेरिका ने।
हाल ही में किस इको सेंसिटिव जो जोन है इसके जोनल मास्टर प्लान को केंद्र सरकार से अनुमति मिल गई है? तो भागीरथी जो नदी है यहाँ पे जो ये इको सेंसिटिव जोन है इसके लिए अनुमति मिल गई है केंद्र सरकार से। किस देश ने अपना पहला जो सैन्य संचार उपग्रह एनासिस सेकंड ये है इसको लॉन्च किया है? तो ये है तो जो एनासिस सेकंड जो पहला जो संचार उपग्रह है यानी जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट है पहला, ये है साउथ कोरिया का, साउथ कोरिया का है एनासिस सेकंड। इंडियन प्रीमियर लीग जो आईपीएल है इसका जो 2020 का संस्करण है किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो जो 2020 का आईपीएल का संस्करण है अब ये यूएई में हो रहा है। आईपीएल तेरह, तेरहवें नंबर का आईपीएल है ये, ये हमें ध्यान रखना, और अब ये यूएई में होगा इस साल का। धन्वंतरी रथ किस राज्य के मोबाइल मेडिकल वैन है? धन्वंतरी जो रथ है ये किस राज्य का जो मोबाइल मेडिकल वैन है? तो ये है गुजरात का। तो धन्वंतरी रथ को ध्यान रखना हमें गुजरात का है। लिंकनशायर में दुनिया की सबसे लंबी जो पावर केबल है इसका निर्माण कार्य शुरू हो गया है। तो ये ब्रिटेन और किस देश के बीच स्थापित होगी? तो ब्रिटेन और डेनमार्क के बीच दुनिया की सबसे बड़ी जो सबसे लंबी जो ये पावर केबल होगी इसको बिछाया जाएगा और ये समुद्र के नीचे से ये पावर केबल बनाई जाएगी। भारत और भूटान ने पश्चिम बंगाल के किस शहर और भूटान के पसाका के बीच एक नया मार्ग खोला है? तो भारत के जयगांव, जो ये पश्चिम बंगाल में एक शहर है जयगांव, यहाँ से लेके जो भूटान का पसाका है, पसाका जो शहर है भूटान में, इन दोनों के बीच एक नया व्यापारिक मार्ग खोला है। तो जयगांव और पसाका के बीच नया ये व्यापार मार्ग यानी कि नया जो ट्रेड रूट है ये अभी बना है। स्पोर्ट्स अड्डा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो जो स्पोर्ट्स अड्डा है इसके जो ब्रांड एम्बेसडर बने वो बने ब्रेट ली। तो ब्रेट ली को स्पोर्ट्स अड्डा के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया। 26 July 2020 को कारगिल दिवस की कौन सी वर्षगांठ अभी मनाई गई हाल ही में? तो 26 July 2020 को अभी 21वीं वर्षगांठ मनाई थी, जो 1999 में कारगिल का युद्ध हुआ था उसकी अभी 21वीं वर्षगांठ मनाई गई और 1999 में 40 दिन तक ये युद्ध चला था और उसके बाद भारत की जीत हुई तो, तो कारगिल विजय दिवस को मनाया जाता है 26 जुलाई को। किस देश ने हाल ही में हाई रेजोल्यूशन जो मैपिंग सैटेलाइट है जुआन थर्ड इसको अंतरिक्ष में भेजा है? तो जो तो जो जुआन थर्ड है ये है चाइना की, चाइना की ये एक सैटेलाइट है और मैपिंग सैटेलाइट है चाइना की जुआन थर्ड। किस देश ने मृत या जीवित जो वन्य जीव है इनके सभी आयातों पर प्रतिबंध लगा दिया है जिसमें अंडे और लार्वा भी शामिल हैं? तो वियतनाम ने अभी ये मृत या जीवित जो वन्य जीव हैं इनके आयातों पर प्रतिबंध लगा दिया है। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने एक मैक डे मिशन जो कार्यक्रम है ये शुरू किया है? तो जम्मू कश्मीर की जो यूनियन टेरिटरी है इसने अभी मैक डे मिशन ये कार्यक्रम चलाया है। इसमें ये सड़कों को मरम्मत के लिए जो सड़कें हैं उनको ठीक करने के लिए लगभग 11,000 किलोमीटर की सड़कें हैं इनको ठीक करने के लिए कार्यक्रम है मैक डे मिशन कार्यक्रम।
किस देश को अयोग्य घोषित करते हुए भारत की 400 मीटर जो मिश्रित रिले टीम का 2018 का एशियाई खेलों का रजत पदक है अब स्वर्ण में बदल दिया गया है? तो भारत ने जो 2018 में एशियाई खेलों में रजत पदक जीता था, अब इसको स्वर्ण पदक में बदल दिया गया, क्योंकि एक देश है बहरीन, तो बहरीन देश को अयोग्य घोषित कर दिया है। पहले इसने स्वर्ण जीता था, तो अब भारत का जो रजत पदक है, रजत पदक है, इसको स्वर्ण में बदल दिया गया है, क्योंकि बहरीन की जो योग्यता है इसको ख़त्म कर दी गई है, इसको अयोग्य घोषित किया गया है। भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस भारतीय सशस्त्र बल सेवा में महिला अधिकारियों के अस्थायी कमीशन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो ये मंजूरी दी है इंडियन आर्मी में। किस केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल का बयासीवां नंबर का जो स्थापना दिवस है 27 July 2020 को मनाया गया? तो एटी सेकेंड जो राइजिंग डे है ये मनाया गया है अभी सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स का, C R P F, C R P F यानी सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, इसका स्थापना दिवस था अभी 27 July 2020 को। किस डिजिटल भुगतान मंच ने एको जनरल इंश्योरेंस के साथ साझेदारी में वाहन बीमा जो लॉन्च किया है? तो ये किया है जो अमेजन पे है, इसने किया है। ये एको जनरल इंश्योरेंस और अमेजन पे अब मिल गए हैं और अब ये वाहन बीमा जो है ये लॉन्च करेंगे। तो ये थे जुलाई लास्ट वीक के इंपॉर्टेंट current affairs. तो इसकी वीडियो की Pdf आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और Pdf चाहे तो आप हमारे telegram channel से भी डाउनलोड कर देना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।